Anant Ambani और radhika merchant के वेडिंग वेन्यू पर सिक्योरिटी को लेकर उठे सवाल। आखिर कैसे इस हाई प्रोफाइल शादी की सिक्योरिटी में अंबानी से हो गई इतनी बड़ी चूक? अनंत राधिका के वेडिंग रिसेप्शन को दो लोगों ने किया गेट क्रैश। mukesh ambani और nita ambani के छोटे बेटे anant ambani और radhika merchant के वेडिंग फंक्शंस कई दिनों से मुंबई में चल रहे हैं। इस शादी में न सिर्फ देश की कई जानी मानी हस्तियों ने शिरकत की, बल्कि कई इंटरनेशनल आइकन्स भी इसका हिस्सा बने। रिसेंटली इंडिया के पीएम नरेंद्र मोदी भी न्यूली वेड्स को ब्लेस करने पहुंचे थे और ऐसे में जाहिर सी बात है कि अंबानी ने वेडिंग वेन्यू पर टाइट सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स किए होंगे। लेकिन हैरानी तो तब हुई जब हाल ही में दो लोगों ने राधिका और अनंत की वेडिंग सेलिब्रेशन को गेट क्रैश करने की कोशिश की। वेल यस, जबरदस्त सिक्योरिटी के बावजूद दो लोग राधिका अनंत के वेडिंग सेलिब्रेशन में बिना इनविटेशन अंदर घुस गए। हालांकि इस बात की जानकारी मिलते ही पुलिस ने उन दो गेट क्रैशर्स को गिरफ्तार कर लिया और पुलिस के मुताबिक एक अक्यूज जो बिना इनविटेशन के स्टार स्टडेड वेडिंग इवेंट में घुसने की कोशिश कर रहा था, उसका नाम Venkatesh Narasaiya है और एक YouTuber है। वहीं दूसरे शख्स का नाम Lukman Mohammad Shafi Sheikh है और जो खुद को बिजनेसमैन बताता है। रिपोर्टेडली ये दोनों आंध्र प्रदेश से मुंबई आए थे सिर्फ इस शानदार इवेंट को देखने के लिए। फिलहाल अलग अलग केसेस इन दोनों के अगेंस्ट रजिस्टर किए गए हैं। आपको बता दें, राधिका आनंद ने 12 जुलाई को जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में शादी की थी और दोनों के वेडिंग सेलिब्रेशंस अभी भी वहां हो रहे हैं। वेंकटेश और ल्यूकम भी वहां पहुंच गए थे, लेकिन शक के आधार पर सिक्योरिटी ऑफिशियल्स ने उन्हें रोका और पुलिस के हवाले कर दिया। उन्हें बीकेसी पुलिस स्टेशन ले जाया गया, जहां ट्रेस पासिंग का केस रजिस्टर किया गया। एक ऑफिशियल ने बताया, वहां पुलिस ने दोनों को नोटिस देकर और लीगल एक्शन लेकर रिलीज कर दिया। लेकिन अंबानी के इवेंट में हुआ ये इंसिडेंट वाकई बहुत शॉकिंग है, क्योंकि mukesh ambani एशिया के सबसे अमीर बिजनेसमैन में से एक हैं और उनके बेटे anant ambani की वेडिंग भी एक ग्लोबल इवेंट थी।